नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि बिहार जो राज्य है वो स्पेशल स्टेटस की मांग कर रहे हैं। अब एक्चुअल में स्पेशल स्टेटस अलग होता है, special status special category status एक अलग चीज़ होती है। बिहार एक्चुअल में special category status की मांग कर रहा है। तो ये स्पेशल स्टेटस क्या हो रहा है, क्योंकि मैंने कई जगह देखा है जहां पर आपको ये देखने को मिलेगा स्पेशल स्टेटस की मांग कर रहा है बिहार, आंध्र प्रदेश स्पेशल स्टेटस की मांग कर रहा है, एक्चुअल में special category status की मांग कर रहा है। तो अभी हाल ही में जैसे इलेक्शन हुए हैं 2024 के जनरल इलेक्शन हुए, जिसके अंदर आपने देखा है जो बीजेपी है वो अकेले तो बहुमत नहीं पाई, जिसके कारण यहाँ पर जेडीयू और जेडीपी, टीडीपी, जेडीयू और टीडीपी इन दोनों के संग, सहयोग से एनडीए गवर्नमेंट बन के निकल कर आई है। अब यहाँ पर जैसे ये किंग मेकर बनकर आए हैं जेडीयू और टीडीपी, तो ऑब्वियसली ये तो चाहेंगे ना कि अपने स्टेट के लिए कुछ ना कुछ लेके जाएं। तो अब ये चाह रहे हैं कि हमारे राज्य को क्या करके एक special category status मिल जाए। तो आज के हम इस वीडियो में बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं कि special category status में आने से बिहार को क्या फायदा है, कैसे क्या बिहार आ सकता है special category status में, और क्या-क्या इसके विरोध में तर्क दिए जा रहे हैं कि नहीं बिहार नहीं आना चाहिए special category status में, और इसके अलावा कोई अल्टरनेटिव जो है रास्ता ढूंढने की कोशिश की जा रही है। इन तमाम बातों को बहुत अच्छे से कवर करेंगे इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो अपनी इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि special status versus special category status क्या होता है, इसको हम भी बहुत अच्छे से कवर करेंगे। देखिए, जहां पर आप न्यूज़पेपर में देखेंगे Bihar call for special category status, इसको शॉर्ट फॉर्म में एससीएस बोला जा रहा है, special category status. देखिए, स्पेशल स्टेटस अलग है, special category status अलग है। आंध्र प्रदेश ने भी special category status की ही मांग की है, बिहार ने भी special category status की मांग की है, और हमारे देश में अभी तक कितने special category status के अंदर स्टेट हैं उसको भी हम देखने वाले हैं। तो देखिए, हाल ही के जो में जो बिहार के जो मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार जी, उन्होंने सरकार जो यानी कि जो केंद्र सरकार है उनसे कहा है कि आप हमें special category status यानी विशेष श्रेणी का दर्जा दे दीजिए। विशेष श्रेणी राज्य का जो दर्जा देने की जो मांग है वो तेज हो गई है बिहार के अंदर। अब क्यों हो गई है? क्योंकि देखिए बिहार की जैसे कंडीशन है, हम जानेंगे कि बिहार के अंदर पूरे भारत के अंदर बिहार की जो गरीबी रेखा के अंदर जो लोग हैं वो कितने हैं, मतलब पूरे एवरेज के अंदर अगर हम माने भारत, पूरे भारत में इतने लोग हैं, लेकिन बिहार अकेले बिहार के अंदर उस एवरेज को पार गए, यानी नेशनल जो एवरेज है उससे भी ज्यादा जो है गरीबी रेखा के नीचे लोग रहते हैं बिहार के अंदर। बिहार की डेमोग्राफिक कंडीशन या फिर वहां का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो सारे की सारी हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। तो जैसे आपने यहाँ पर न्यूज़पेपर में देखा, आंध्र प्रदेश ने मांगा, बिहार ने मांगा है। अब एक चीज समझ लेना कि आंध्र प्रदेश का क्या सर डिस्कस नहीं करोगे? देखिए special category status के बारे में मैंने आप लोगों को जैसे बताया वही सेम कंडीशन जो है वो आंध्र प्रदेश पे भी लागू होंगी। ऐसा नहीं है कि जो बिहार में लागू हो रही हैं वो आंध्र प्रदेश में लागू नहीं होंगी और जो आंध्र प्रदेश में लागू होंगी वो बिहार में लागू नहीं होंगी। देखिए special category status में जो चीजें दिए जाएंगी वो सेम हर एक राज्य को सेम चीजें दी जाती हैं जो जिस जिस राज्य के अंदर special category status आता है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम बिहार की लोकेशन हम देख लेते हैं कि बिहार राज्य में हमें कहाँ पड़ता है। देखिए यहाँ पर आप देखेंगे जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जिले हैं वो कितने हैं, राजधानी आपको पता है, बिहार कब बना है इसको पता है, वो अलग अलग कब हुआ ये भी हम जानेंगे। राज्यसभा सीट आपको पता है सोलह है, लोकसभा यहाँ पर कितने हैं, चालीस है। बाई कैमरल यहाँ पर आपको स्टेट लेजिस्लेचर यानी कि विधानसभा और विधान परिषद ये दोनों देखने को मिलेंगी। विधानसभा के अंदर यहाँ पर 243 सीट है और विधान परिषद में यहाँ पर 75 सीट है। क्लियर हुआ? रैंक एरिया के हिसाब से ये बारहवां सबसे बड़ा राज्य हमारे सामने निकल कर आता है। ये पटना इसकी राजधानी होगी, ऊपर की तरफ इसकी जो है इंटर, इंटरनेशनल बाउंड्री जो बनाता है वो नेपाल से बनाता है। इधर हमारे सामने इसके यहाँ पर वेस्ट बंगाल हो गया, नीचे की तरफ झारखंड हो गया, इधर उत्तर प्रदेश हो गया। तो लोकेशन आपके सामने होगी, थर्टी एट स्टेट हो गए। ये एक तरीके से आपके सामने ये सब चीजें क्यों रख के आ, लेके आ रहा हूँ। देखिए एक कंडीशन आती है special category status के अंदर, वो ये कि अगर राज्य किसी इंटरनेशनल बाउंड्री बनाता है तो ऑब्वियसली वहां पर उसको कंसीडर किया जाएगा। तो यहाँ पर ये देखने वाली बात है कि क्या बिहार की इंटरनेशनल बाउंड्री लगती है, एक नेपाल है जो दूसरा देश है, ऑब्वियसली हमारी जो है उसे बाउंड्री लगती है। तो क्लियर हुआ। अब इसको भी हम देखने वाले हैं कि क्या इसको कंसिडर करने के पीछे क्या रीजन है। क्लियर। अब देखिए बिहार दिवस, अब 1912 में बारहवां सबसे बारहवां राज्य बना और ये 1935 में बिहार से अलग होकर उड़ीसा राज्य बनाया गया और 2000 में बिहार से अलग करके झारखंड अस्तित्व में आया था। और यहाँ से ही समझ लीजिए बिहार के अंदर जैसी आज की कंडीशन हमें देखने को मिलती है, माइग्रेशन हमें देखने को मिलते हैं। देखिए बिहार के जो लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा मेहनती हैं और आप देखिए बिहार में आप पूरे देश में देखेंगे ना तो आपको बिहारी ही आगे नजर आएंगे हर काम में, हर छोटे से छोटा काम, हर हर बड़े से बड़ा काम आपको बिहारी ही करता नजर आएगा। यही वो लोग हैं जो अपना घर बार छोड़कर आगे देश के निर्माण में बहुत ज़्यादा सहयोग देते हैं। अब देखिए जिन राज्यों के अंदर special category status है वो जो राज्य हैं उनके लोग अपने राज्य को छोड़कर बाहर नहीं आना चाहते, लेकिन बिहार के राज्य के जो लोग हैं वो अपना राज्य छोड़कर बाहर आने को तैयार है। तो ये सब चीजें बहुत मायने रखती हैं, इसको भी मैं डिस्कस कर रहा हूँ, ये बात क्यों बोली है। और आप यहाँ पर देखेंगे ना state with multi dimensional poor, यानी कि यहाँ पर गरीबी रेखा के अंदर अगर बात करें बिहार के अंदर 2019-21 के जो आंकड़े हैं उसमें बोला गया है 33.76% जो है यहाँ पर जो लोग हैं वो गरीबी रेखा के नीचे मल्टी डायमेंशनल पुअर के अंदर यहाँ पर आते हैं। पूरे अगर आप देखेंगे ना बिहार ही सबसे ज्यादा टॉप कर रहा है बिहार इसके अंदर गरीबी रेखा के अंदर या मल्टी डायमेंशनल पुअर के अंदर। अब यहाँ पर देखिए हमारे देश के अंदर टोटल 11 राज्य हैं जिनको special category status दिया गया है। जम्मू कश्मीर हो गया उसके अंदर, लेकिन जम्मू कश्मीर को आपको पता है कि 370 धारा हटने के बाद ये राज्य नहीं रहा, राज्य धरने के बाद इसको यूटी बना दिया गया। अब यूटी बनाने के अंदर ये 10 में से माइनस वन कर देना या 11 में से माइनस वन कर देना, तो यहाँ पर हमारे सामने निकल कर आते हैं 10 राज्य हैं। 10 राज्य में अभी फिलहाल है जम्मू कश्मीर के अंदर, लेकिन वो अब यूटी हो गया है इसलिए 10 राज्य गिने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा, ये राज्य हैं जहां पर आपको special category status देखने को मिलेगा। इसका क्राइटेरिया क्या है? देखिए गाडगिल मुखर्जी फॉर्मूला है जिसके अंदर ये क्राइटेरिया रखा गया है कि किस किस राज्य को स्पेशल स्टेटस दिया जाएगा। हिली टेरेन होना चाहिए यानी पहाड़ी इलाका होना चाहिए, लो डेंसिटी होनी चाहिए, location along border, border obviously हमारा जो बिहार है वो बना रहा है। इकोनॉमिक बैकवर्डनेस, इकोनॉमिक बैकवर्डनेस भी बिहार के अंदर देखने को मिल रही है, क्योंकि अभी आपने देखा कि बिहार के अंदर 33.76% मल्टी डायमेंशनल पूरे हमें देखने को मिल रहा है, जो भारत में सबसे टॉप पर है। तो ऑब्वियसली इकोनॉमिक बैकवर्डनेस देखने को मिल रही है, लोकेशन अलोंग विद बॉर्डर देखने को मिल रहा है, लो डेंसिटी भी हम देखेंगे और हिली टेरेन भी देखेंगे। यही जो रीजन है यहाँ पर हिली टेरेन जो है एक तरीके से इसको ढाल बना के सामने लेके आ रहा है कि भैया आपकी जो है बाकी तो चलो मान लो आप special category status में आ सकते हैं, लेकिन ये कुछ एक चीजें जो आपके रास्ते में आ रही हैं, तो ये जो चीज बनाकर एक तरीके से ढाल बनाकर बिहार को रोका जा रहा है कि आप special category status में नहीं आएंगे। फिफ्थ यानी पांचवां वित्त आयोग था जहां पर यह रिकमेंडेशन दी गई थी कि कुछ राज्यों को special category status के अंदर लाया जाए। ये पांचवा, अ, 1969 के अंदर हुआ था। अब यहां पर एक और चौदहवां वित्त आयोग आया, फिर पंद्रहवां वित्त आयोग आया। चौदहवें वित्त आयोग ने क्या किया था, देखिए हमारे देश के अंदर 100 रुपया इकट्ठा होता है टैक्स के तौर पर, ठीक है। अब इस टैक्स के तौर पर 100 रुपया इकट्ठा होता है, तो ये जो 100 रुपया है, इस 100 रुपये में से कुछ रुपया जो है भारत के राज्यों को दे दिया जाता है कि आप हमा-, अपने यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर लीजिए, अपना राज्य है जो आप ऐसे चला लीजिए। इस 100 रुपये में से मां 42 रुपये जो है वो दिए जाते थे चौदहवें वित्त आयोग के अकॉर्डिंग, समझ लीजिए ना, चौदहवें वित्त आयोग के अकॉर्डिंग जो है 42 रुपये पूरे राज्य, देश के पूरे राज्य के अंदर जो है डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाते थे। लेकिन जब 15वां वित्त आयोग आया तो उसने क्या कहा, ये 42 रुपया जो है वो 41 कर दिया गया, 41 रुपया कर दिया गया 42 से घटाकर। अब देखिए 41 रुपया कर दिया गया, बाकी कितना बचा यहाँ पर 59 रुपया बचा। ये 59 जो रुपया है इसी रुपये में से special category status के ऊपर कुछ रुपया खर्च किया जाता है। भारत में जो है जो भी आप वेलफेयर स्कीम देखते हैं इसी 59 रुपये से जो, जो 59 जो रुपया बचा है उसी से वेलफेयर स्कीम चलाई जाती है। क्लियर हुआ? तो ये आपको समझना है कि 14वां वित्त आयोग, 5वां वित्त आयोग और 15वां वित्त आयोग, इन्होंने क्या क्या रिकमेंडेशन दी थी और कैसे इसको इंप्लीमेंट किया गया है। गाडगिल मुखर्जी की रिपोर्ट जो है या फॉर्मूला जो है हमने देख लिया, इसको भी हम डिस्कस करेंगे कि क्या क्या आड़े में आ रहा है बिहार के। अब बात कर लेते हैं डिटेल से। देखिए पीडीएफ जो है इसकी बहुत अच्छे से मैंने आप लोगों के लिए एक बना के रखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं फिर से बता देता हूँ, टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा आपको, तो आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए आप एक तरफ सुन, सुनकर चले गए, एक होता है ना कि आपको बार बार वीडियो थोड़ा ना सुनेंगे, एक बार नजर मार लेंगे ना, हाँ ये ये पॉइंट थे, इसको हमें लिखना है, ये हमें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज करने हैं, तो वो सारी चीजें आप एक बार पढ़ेंगे ना तो आपको आसानी से याद हो जाएंगी। आप बार बार वीडियो ना सुने, इसलिए आपके लिए ये सारी चीजें जो है मैंने एक पीडीएफ के तौर पर टेलीग्राम के चैनल पर उपलब्ध करवा रखी है। तो आप बात कर लेते हैं कि बिहार जो है विशेष राज्य दर्जा यानी special category status क्यों मांग कर रहा है। अभी यहाँ पर बार बार special category status आ रहा है, स्पेशल स्टेटस नहीं आ रहा, इसको ध्यान रखना है, ठीक है।
तो special category status की क्यों मांग कर रहा है, इसके पीछे रीजन क्या दिया रहा, दिया जा रहा है? एक दिया जा रहा है हिस्टोरिकल एंड स्ट्रक्चर चैलेंज, मतलब कि वहां पर ऐतिहासिक और संरचनात्मक जो चुनौतियां जो आ रही हैं। देखिए बिहार जो है वहां पर महत्वपूर्ण आर्थिक चुनौतियों का सामना कर रहा है, यानी कि इकोनॉमिक चैलेंजेस है वहां पर। इकोनॉमिक चैलेंजेस कैसे हुए? देखिए वहां पर जो है वो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट नहीं है, लिमिटेड इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज हैं, वहां पर लोग जो है ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट क्यों नहीं है, इसके पीछे रीजन ये है कि एक जब राज्य का विभाजन हुआ था बिहार का, जहां से झारखंड अलग कर दिया गया था, तो जो भी इंडस्ट्रियल जो थी, इंडस्ट्री जो थी, क्योंकि आपने देखा होगा कि झारखंड के अंदर आपको मिनरल्स ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, तो इंडस्ट्री जो थी वो झारखंड के अंदर चली गई। जैसे ही झारखंड के अंदर चली गई तो बिहार में रोजगार और आर्थिक विकास की जो समस्याएं हैं उनके अंदर तेजी आनी शुरू हो गई थी। तो एक तो ये रीजन हो गया कि हिस्टोरिकल और स्ट्रक्चर चैलेंज। स्ट्रक्चर चैलेंज कैसे कि यहाँ पर इंडस्ट्रीज के लिए अपॉर्चुनिटीज नहीं है, इन्वेस्टमेंट के लिए अपॉर्चुनिटीज नहीं है। फिर यहाँ पर क्या हुआ, विभाजन हुआ, विभाजन होने के बाद जो भी इंडस्ट्रीज थी वो झारखंड में चली गई, एक रीजन ही हो गया। सेकंड हमारे सामने आता है नेचुरल आपदाएं होती हैं, जो विपदाएं होती हैं, जैसे समझ लो जैसे राज्य के उत्तरी क्षेत्र में अगर आप देखेंगे तो ऊपर की तरफ तो बिहार में बाढ़ आ जाती है नदी के कारण, लेकिन दक्षिण भाग आपने देखा गंभीर सूखे के कारण पड़ जाता है। तो ये दोनों ही चीजें आती हैं। जब बाढ़ हो जाएगी कृषि नहीं होगी, सूखा हो जाएगा तब भी कृषि नहीं होगी, बाढ़ आ जाएगी तब भी पानी पीने को नहीं रहेगा, सूखा पड़ जाएगा तब भी पानी पीने को रहेगा नहीं रहेगा। क्लियर हुआ? तो इन आपदाओं से क्या होता है, बार बार रिकरिंग हो रही है, बार बार इन चीजों का हो रहा है, तो कृषि गतिविधियों में बाधित होती है, विशेषकर सिंचाई सुविधाओं के मामले में, और साथ ही साथ जल आपूर्ति भी अपर्याप्त रहती है, जल नहीं मिल पाता, और जिससे क्या होता है आजीविका और आर्थिक स्थिरता प्रभावित रहती है। देखिए प्राकृतिक आपदाएं होंगी, इससे निपटने के लिए ऑब्वियसली सरकार को कुछ ना कुछ कदम उठाना चाहिए। ये सारी चीजें जो है सरकार इनके ऊपर काम करेगी डेफिनेटली। ऐसा नहीं है कि ये सब चीजें हटाई नहीं जा सकती, डेफिनेटली हटाई जा सकती हैं, लेकिन इसके ऊपर काम करने की जरूरत है। फिर तीसरा जो रीजन दिया जा रहा है कि special category status के अंदर क्यों बिहार आए, वो है बुनियादी ढांचे का अभाव, यानी लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब कोई भाई इंडस्ट्री लगी है, इंडस्ट्री लगी है तो वहां तक रोड जो है वो कैसा है, नेटवर्क, सड़क नेटवर्क कैसा है, सीमित स्वास्थ्य सेवाएं जो होंगी, शैक्षणिक यानी कि एजुकेशनल सुविधाओं का अभाव है राज्य के अंदर। तो ये जो सारी चीजें हैं, देखिए बिहार में अपर्याप्त इंफ्रास्ट्रक्चर जो राज्य में समग्र विकास को बाधा में उत्पन्न करता है, जिसमें क्या क्या आगे अव्यवस्थित सड़क नेटवर्क, सीमित स्वास्थ्य सेवाएं में पहुंच, शैक्षणिक सुविधाओं का अभाव जो जैसी चुनौतियां शामिल आती हैं। वर्ष 2013 में केंद्र सरकार द्वारा गठित रघुराम राजन कमेटी ने बिहार को अल्प विकसित श्रेणी में रखा था। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपने देखा कि इंफ्रास्ट्रक्चर उतना बढ़िया है नहीं। अब एक चीज आती है कि इंफ्रास्ट्रक्चर इतना बढ़िया क्यों नहीं है, क्यों यहाँ पर सड़क नेटवर्क नहीं है, क्यों यहाँ के जो लोग हैं वो बाहर दूसरे राज्य में जाके काम कर रहे हैं, क्यों यहाँ पर फैक्ट्री नहीं लग पा रही है। रीजन आता है रूल ऑफ लॉ।
यानी रूल ऑफ लॉ भी एक कहीं ना कहीं यहाँ पर रीजन बनता है कि राज्य के अंदर अगर रूल ऑफ लॉ ज़्यादा मजबूत होगा तो यहाँ पर जो है लोग सुरक्षित महसूस करेंगे, सुरक्षित महसूस करेंगे तो यहाँ पर लोग जो है इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट करेंगे। इसको भी मैं आप लोगों को समझाऊंगा। एक रीजन यहाँ पर है निर्धनता और सामाजिक विकास, यानी poverty and social development. Bihar में निर्धनता दर जो है यानी पॉवर्टी जो है वो उच्च दर पे, यहाँ बड़ी संख्या में जो परिवार है गरीबी रेखा से नीचे रहते हैं। नीति आयोग ने हालिया सर्वेक्षण में जानकारी प्राप्त की कि बिहार निर्धन राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान पर है, यानी सबसे टॉप कर रहा है। 2022-23 के बहुआयामी निर्धनता 26.59% होंगे, जो राष्ट्रीय औसत 11.28 है। देखिए पूरे भारत में अगर 11 लोग गरीबी रेखा से नीचे हैं औसत के तौर पे, लेकिन अकेले बिहार में वही साढ़े छब्बीस के नजदीक वो पहुंच जाती है। बिहार में प्रति व्यक्ति जीडीपी अगर बात करें तो राष्ट्रीय औसत जो है वो एक लाख उनहत्तर हजार निकल कर आती है, लगभग एक लाख सत्तर हजार के आसपास। वहीं बिहार जो वो साठ हजार निकल कर आती है, यानी एक तिहाई निकल कर आता है, तो काफी ज्यादा नीचे होगी। फिर दूसरी यहाँ पर हमारे सामने निकल कर आता है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर, यानी कि यहाँ पर मानव विकास सूचकांकों में ये काफी ज्यादा पीछे है बिहार। उसके अलावा विकास फंडिंग फॉर डेवलपमेंट, देखिए एससीएस की मांग करना एक काफी टाइम से क्या कर रहे हैं, जो मांग चल रही है वो सामाजिक आर्थिक चुनौतियों से निपटने के लिए केंद्र सरकार से भाई वित्त पर्याप्त एक फाइनेंशियल सपोर्ट मिल जाए ताकि यहाँ से निर्धनता से बाहर निकला जा सके, यहाँ पर डेवलपमेंट किया जा सके, एक ये चीज निकल कर आ रही है। बिहार सरकार ने पिछले वर्ष अनुमान लगाया था कि विशेष श्रेणी दर्जा दिए जाने के बाद राज्य को पांच वर्षों में जो 94 लाख, ये करोड़ रुपए, ये थोड़ा सा गलत हो गया, 94 लाख जो गरीब परिवार है उनका कल्याण खर्च पर के लिए अतिरिक्त 2.5 लाख करोड़ रुपए जो है वो प्राप्त हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए ये मैंने 94 लाख करोड़ पुअर पीपल, अरे ये क्या बन गया, ये थोड़ा सा गलत लिखा गया, टाइपिंग मिस्टेक हुई है। क्लियर हुआ? ओके, कोई ना, इसको ठीक कर लेंगे बाद में। ओके, यहाँ पर पॉवर्टी इंडेक्स में मैंने आप लोगों को दिखा दिया बिहार टॉप कर रहा है। बाकी अगर राज्यों में देखें तो आपके सामने ये इमेज है, तमिलनाडु हो गया, केरला सबसे कम, मतलब कि एक बढ़िया एक स्टेट निकल कर आ रहा है यहाँ पर, जहाँ पर पॉवर्टी इतनी नहीं देखने को मिल रही है। अब बिहार जो है, अब एक और चीज जो थी यहाँ पर मैंने आपको सामने बोला था law of rule of law, rule of law मतलब कि अगर देखिए बिहार राज्य में जैसे एक क्राइम रेट है, क्राइम रेट को यानी कि उसको कंट्रोल किया जाए। अभी आपने देखा उत्तर प्रदेश में जैसे बुलडोजर, जैसे बोला जा रहा है कि बुलडोजर सरकार, बुलडोजर सरकार, तो यहाँ पर जो बिहार उत्तर प्रदेश में आपने देखा जितने भी माफिया, जितने भी गुंडे थे वो या तो ख़त्म कर दिए गए या तो उनको भाई साहब एक जगह ठिकाने लगा दिए गए हैं कि भैया बाहर मत आ जाना, बाहर आए तो तुम्हारी ज़िंदगी है जो रेखा है उसको हम ख़त्म कर देंगे। जिस तरीके की वहाँ पर कार्रवाई की गई है तो वहाँ के जो लोग हैं अब फ्रीली घूम के बाहर निकल पा रहे हैं। अब देखिए कोई व्यक्ति जो है वो सोने की चैन खरीदता है, सोने का कड़ा खरीदता है, अंगूठी खरीदता है, तो वो पहनने के लिए खरीदता है, रखने के लिए तो नहीं खरीदता। अब वो पहनकर अगर बाहर निकल रहा है, बाहर निकलने के बाद जैसे ही बाहर निकला उसके साथ छीना चपटी हो गई, लोग उसकी चैन तोड़ के ले गए, उसकी अंगूठी ले गए, उसका कड़ा ले गए। तो अगर वो सब चीज़ें हो रही हैं तो वो कल को अगर सोना खरीदेगा तो वो पहनेगा ही नहीं।
पहनेगा नहीं तो इस सोच कर भाई हमें पहनना तो मिलेगा नहीं तो वो सोना खरीदेगा क्यों, सोना खरीदेगा नहीं तो वो ऑटोमेटिकली देखिए उस साइकिल पर डिपेंड करता है। अब क्या हुआ कि उसने सोना नहीं खरीदा, ऑब्वियसली वहां पर सोने की मांग कम होगी, मांग कम होगी तो वहां पर वो सब चीजें आएंगी ही क्यों, वहां पर वो वर्किंग जो एक तरीके से जो सोने के मार्केट में जो एक वर्क फोर्स चाहिए होती वो भी नहीं बनेगी। आप कहेंगे कि सोने का चलो इतना बड़ा मार्केट नहीं है, दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से हम देख लेते हैं, अगर किसी व्यक्ति ने कोई गाड़ी खरीदी, मान लो दस लाख की कोई गाड़ी खरीद ली, दस लाख की गाड़ी खरीदी, उसने निकला वो बाहर, बाहर निकलते ही उसको कोई बंदा मिल गया, अरे बाबू आपने तो दस लाख की गाड़ी खरीद ली, थोड़ा हमें भी कुछ दीजिए दस लाख की गाड़ी में से, तो वो एक लाख रुपया उसको दे देते हैं। जब आने वाले टाइम में जब ऐसा भय होगा तो सोचिए कोई व्यक्ति जो है वो दस लाख की गाड़ी लेगा ही क्यों, या फिर कोई गाड़ी लेगा ही क्यों, क्योंकि उसको पता है कि जैसे ही मैं गाड़ी लूंगा तो ये भाई साहब बाहर निकलते ही तो मुझे क्या है यहाँ पर लोग रोक लेंगे और मुझसे वसूली कर लेंगे। तो ये सब चीजें होंगी तो वो गाड़ी नहीं खरीदेगा, गाड़ी नहीं खरीदेगा तो वहां पर फिर वो गाड़ी आएंगी ही नहीं, वहां पर मैन्युफैक्चरिंग वो चीजें क्यों बनेंगी। तो ये सारी ऑटोमेटिकली चीजें जो है वो रूल ऑफ लॉ पे ही, अगर वहां पर कानून व्यवस्था बहुत ज्यादा स्ट्रोंग है तो देखिए वहां पर लोग बहुत सुरक्षित फील करेंगे, सुरक्षित फील करेंगे तो लोग अपना रुपया वहां लगाना अ, ऐसा फील करेंगे कि यहाँ पर सुरक्षित है हमारा रुपया। तो ये सारी चीजें जो होती हैं वो रूल रूल ऑफ लॉ पे डिपेंड करती है। जैसा उत्तर प्रदेश में वो चीजें अपनाई गई थी, अगर वो बिहार में वो अपनाई जाएंगी तो डेफिनेटली बिहार जो है वो आगे सक्सेस करेगा। ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ, अभी यहाँ पर बिहार में जो आप एक, एक चीज देखेंगे कि भारत जो है, भारत में बिहार सबसे तेजी से विकास करने वाले राज्यों में से एक आया। दो हज़ार बाईस तेईस में बिहार की सकल घरेलू उत्पाद दस पॉइंट छह प्रतिशत की वृद्धि, यानी कि यहाँ के अगर आप जीडीपी देखेंगे तो वो दस पॉइंट छह की दर से बढ़ी है, लेकिन जो राष्ट्रीय औसत है उससे भी बहुत ज्यादा तेज, जो सात पॉइंट दो से भी, मतलब सात पॉइंट दो पूरे देश की मानी गई है, वहां बिहार के अकेला दस पॉइंट छह लेके बैठा हुआ है। पिछले वर्ष की वास्तविक रूप से प्रति व्यक्ति आय में नौ पॉइंट चार प्रतिशत की वृद्धि हुई है। ये हो गया। एक चीज समझने की हमें यहाँ पर देखना होगा कि देखिए बिहार जो है, जो बिहारी जो लोग हैं वो बहुत ज्यादा मेहनती है। वो ये नहीं कह रहे कि भैया हमें बैठ कर खिला दो, वो ये कह रहे हैं कि हमें अपॉर्चुनिटी दे दो यार, हमारे राज्य में आप जो है वो रूल ऑफ लॉ स्ट्रॉन्ग कर दीजिए, हमारे राज्य में आप यहाँ पर कंपनी लगा दीजिए, हम तो हमारे राज्य को ही बहुत ज्यादा ऊपर पहुंचा देंगे। आप अगर दूसरे राज्यों को देखेंगे जहां पर लोगों को special category status दिया गया है, वहां के लोग अपने राज्य को छोड़कर आना नहीं चाहते, वो अपने राज्य में ही खुश हैं, क्योंकि वहां पर इजीली ट्रेन हो गया, वो अपने राज्य में वो सीमित है, यानी वो ना किसी और को आने देते, ना ही अपने राज्य से निकलकर वो खुश है। लेकिन बिहारी वही है जो बाहर जाकर भी खुश है, बाहर जाकर काम करने को भी तैयार है, बस ये चाहते कि बस हमारे राज्य में आप जो है इन्वेस्टमेंट लेके आ जाइए, हमारे राज्य के अंदर आप फैक्ट्रीज लगा दीजिए, हमारे राज्य में आप रोजगार की व्यवस्था कर दीजिए, हमारे राज्य में आप रूल ऑफ लॉ स्ट्रॉन्ग कर दीजिए, शिक्षा की व्यवस्था अच्छी कर दीजिए, ये सब चीजें अच्छी करेंगे तो ऑटोमेटिकली बिहार जो है वो पॉवर्टी की रेखा से ऊपर निकल कर आएगा।
यहाँ पर जो तर्क दिए जा रहे हैं कि भैया बिहार राज्य को special category status के अंदर क्यों नहीं लाना चाहिए, जो आलोचक हैं वो उनका कह रहे हैं कि बढ़ी हुई जो ये धनराशि जो है वो खराब नीतियों को प्रोत्साहित कर सकती है कि ज़्यादा रुपया आएगा तो यहाँ पर नीतियां जो है वो खराब हो जाएंगी और अच्छा प्रदर्शन कर ले हमारे राज्य, ऑब्वियसली जो राज्य अच्छा काम कर रहे हैं जैसे सदर्न स्टेट हो गए वो अच्छा काम कर रहे हैं तो उनको एक तरीके से दंडित कर सकती है, क्योंकि उनमें कहीं ना कहीं ये मन में आ जाएगा कि यार हम अच्छा काम कर रहे हैं, हमारी जनसंख्या ज़्यादा पढ़ी लिखी है, हम जीडीपी के अंदर ज़्यादा कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं, बावजूद इसके कि हम हमसे ज़्यादा टैक्स लेकर उन राज्यों के ऊपर लगाया जा रहा है जिनकी कोई जीडीपी ज़्यादा अच्छी नहीं है, प्रति व्यक्ति आय वहां पर ज़्यादा निखर कर नहीं आ रही है, तो एक भेदभाव वहां पर उत्पन्न हो जाएगा। बिहार के ऐतिहासिक रूप से खराब कानून व्यवस्था, ये देखिए बिहार में ऐतिहासिक रूप से खराब कानून व्यवस्था विकास और निवेश के लिए एक बड़ी बाधा रही है। अगर ये सब चीजें कंट्रोल में आएंगी डेफिनेटली बिहार के अंदर विकास होना स्टार्ट हो जाएगा। चौदहवां वित्त आयोग मैंने आप लोगों को बता दिया है, पहले जो है वो टैक्स बाईस बत्तीस प्रतिशत, अब वो बयालीस प्रतिशत कर दिया गया, लेकिन वित्त आयोग में वो इकतालीस प्रतिशत कर दिए गए। मतलब कि सरकार जितना कमाती है उसमें से क्या करेगी, इकतालीस प्रतिशत जो है वो राज्यों को दे देगी। क्लियर हुआ? अधिक धनराशि अल्पकालिक राहत मिल सकती है। देखिए डेफिनेटली special category status पे आने पे सरकार ज़्यादा ध्यान देगी, वो कितना ध्यान देगी उसको भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन ये कोई आपने परमानेंट सॉल्यूशन नहीं सोच लिया। जैसे कि आज हमने देखा है कि हमारे देश में किसान जो है, किसानों की कैसी हालत है, वहां पर बार बार जो है कोई भी पार्टी आती है तो वो यही बोलती है अरे हम आ गए आएंगे तो आप किसानों का कर्जा माफ कर देंगे। अरे कर्जा माफ कर देने से किसानों की हालत नहीं सुधर जाएगी, वो आप शॉर्ट टर्म उनका इलाज कर रहे हो, लॉन्ग टर्म अगर इलाज चाहिए तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ ठोस कदम उठाने होंगे। तो यही बात बोली जा रही है, केवल धन देन देने से वो एक अल्पकालिक राहत मिलेगी, लेकिन दीर्घकालिक विकास शासन और निवेश के माहौल में सुधार पर ही निर्भर करता है। अगर आपको लंबे टाइम तक अगर विकास चाहिए तो शासन और निवेश के माहौल में सुधार करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, यानी रूल ऑफ लॉ को स्ट्रॉन्ग करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। बिहार एस सी एस के अनुदान के लिए अधिकांश मानदंडों को पूर्ण करता है, लेकिन यहाँ एक तरीके से जो पहाड़ी इलाके हैं, भौगोलिक रूप से कठिन क्षेत्रों की आवश्यकता को वो पूरा नहीं कर रहा, जिसे बुनियादी ढांचे में के विकास में कठिनाई का प्राथमिक कारण माना जाता है। मतलब कि पहाड़ी इलाके, आपने देखा होगा ईस्टर्न स्टेट जो है उनको जो है special category status दिया गया है, लेकिन क्योंकि क्योंकि वहां पर पहाड़ी इलाका है, वहां पर उनके कारण क्या हो रहा है कि डेवलपमेंट इतना अच्छे से नहीं हो पा रहा, इसलिए वहां पर special category status में दिया गया। केंद्र सरकार ने चौदहवें वित्त आयोग की रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा, जिसे केंद्र केंद्र को सिफारिश की गई, यानी चौदहवें वित्त आयोग ने सिफारिश की थी केंद्र को कि किसी भी राज्य को special category status नहीं दिया जाना चाहिए, जिस कारण क्या है कि सरकार जो बार बार जो भी मांगे आ रही हैं special category status की उसको अस्वीकार करते आ रही है, जिनको दिया जा चुका है उनके पास ही रहने देने की बात बोली गई बस।
अब अन्य राज्य जो है वो एस सी एस की मांग कर रहे हैं। अगर बिहार को अगर दे दिया जाएगा तो इसके अलावा कौन से जो राज्य हैं वो निकल कर आएंगे special category status के लिए। 2014 में अपने विभाजन के बाद आंध्र प्रदेश हैदराबाद के तेलंगाना में जाने के बाद, देखिए हैदराबाद जो है जब से तेलंगाना में गया आंध्र प्रदेश को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, जिसके कारण अब अमरावती जो है अपनी राजधानी बनाने बनाई जा रही है वहाँ पर, मतलब कि चंद्रबाबू नायडू का एक जो सपना है चंद्र अमरावती को राजधानी बनाने का, तो वहाँ पर यह बात बोली जा रही है कि हमें special category status दे दीजिए, तो एक वो आंध्र प्रदेश निकल जाएगा। फिर इसके अलावा उड़ीसा भी जो बार बार चक्रवात जैसी प्राकृतिक आपदाओं और बड़ी जनजाति, देखिए बड़ी जनजाति आबादी है वहाँ पर लगभग बाईस प्रतिशत वहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर एक मिनट चल रहा है, हाँ, अपनी संवेदनशीलता को उजागर करते हुए एस सी एस का विरोध अनुरोध भी कर सकता है, यानी उधर उड़ीसा भी कर सकता है, आंध्र प्रदेश भी कर सकता है, और भी राज्य निकल कर आ सकते हैं जो special category status की मांग करेंगे। आखिर special category status में ऐसा है क्या जो हर राज्य मांग करने लग जाएगा, उसको भी हम डिस्कस करते हैं। देखिए विशेष श्रेणी का दर्जा क्या होता है। अब देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो special category status और स्पेशल स्टेटस इसको हम समझ लेते हैं। देखिए special category status में क्या होता है, केंद्र द्वारा भौगोलिक और सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़े राज्यों के विकास में सहायता के लिए प्रदान किया जाने वाला एक वर्गीकरण है। ध्यान से समझना, केंद्र सरकार द्वारा भौगोलिक यानी कि जियोग्राफिकल और सामाजिक आर्थिक, सामाजिक यानी कि सोशियो इकोनॉमिक, यानी वहां पर रुपयों की जरूरत है, वहां की भौगोलिक कंडीशन थोड़ी खराब है, पिछड़ा जो राज्य है उनकी विकास के लिए प्रदान किए जाने वाला एक अलग से कैटेगरी है special category status. संविधान में special category status के लिए कोई भी प्रावधान नहीं है। ये एक वर्गीकरण जो 1969 में पांचवें वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर किया गया था। सबसे पहले 1969 में जम्मू कश्मीर, असम, नागालैंड को यह दर्जा दिया गया था। तेलंगाना भारत का न्यूनतम राज्य है जो इस दर्जे को प्राप्त हुआ। एस सी एस विशेष स्थिति में विभिन्न है, मतलब कि special category status और स्पेशल स्टेटस ये दोनों अलग हैं। कैसे अलग हैं समझना। स्पेशल स्टेटस के अंदर विधायी और राजनीतिक अधिकार प्रदान होते हैं, यानी कि लेजिस्लेटिव और पॉलिटिकल राइट प्राप्त होते हैं। जैसे कि आपने जम्मू कश्मीर के केस में देखा है, जम्मू कश्मीर में कैसे उनका अलग से संविधान होता था, उनके अलग से ही प्रशासन चलाया जाता था, जो है भारत वहां पर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है इंटरफेयर नहीं कर सकती थी। तो ये सब चीजें जो थी वो स्पेशल स्टेटस में आती थी। लेकिन special category status जो है वो केवल और केवल इकोनॉमिक और फाइनेंशियल एस्पेक्ट से रिलेटेड है, मतलब वहां पर रुपयों की सहायता की जाएगी, ना कि आपको कोई अलग से राजनीतिक अधिकार प्रदान कर दिए जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं होगा। उदाहरण के लिए जैसे मैंने बताया, आर्टिकल 370 हटने के बाद जम्मू कश्मीर का विशेष दर्जा समाप्त, विशेष दर्जा जो था वो समाप्त कर दिया गया था। क्लियर।
अब यहाँ पर क्या-क्या जो गाडगिल की जो सिफारिश है उनके आधारित, उनके आधार पर किस राज्य को जो है वो special status, special category status दिया जाता है। एक तो पहाड़ी इलाका जो हमने देखा है, एक कम जनसंख्या घनत्व या फिर जनजातीय जनसंख्या का एक बड़ा हिस्सा हो वहां पर, जैसे आपने ईस्टर्न ईस्टर्न स्टेट के अंदर देखा, पड़ोसी देश के साथ सीमा पर सामरिक स्थिति, सामरिक मतलब कि आपने देखा है कि नेबरिंग स्टेट जैसे नेपाल हो गया वो बिहार से लग रहा है। इसके अलावा आधारभूत संरचना में पिछड़ापन हो गया, राज्य के वित्त की अव्यवहार प्रकृति यानी कि जो वहाँ की जो कंडीशन है, इकोनॉमिक कंडीशन है, वो बहुत ज़्यादा दयनीय होना, जो ऑब्वियसली बिहार के अंदर हमने देखने को मिली है। इससे लाभ क्या होता है अगर कोई भी special category status ले लेते हैं? देखिए, अगर कोई राज्य में अगर सरकार कोई स्कीम लेके आती है, कोई भी जीवन बीमा, मतलब मान लीजिए कोई भी आयुष्मान भारत जो है एक तरीके से, एक मिनट चल रहा चल रहा ओके, आयुष्मान भारत मान लीजिए कोई एक स्कीम चलाई, तो वहां पर क्या हुआ, साठ प्रतिशत या फिर पिचहत्तर प्रतिशत, मान लीजिए सौ रुपया खर्च होना था उस स्कीम के ऊपर, तो जो राज्य है पर्टिकुलर हरियाणा समझ लीजिए, हरियाणा राज्य है, तो हरियाणा राज्य में अगर ये स्कीम लाई गई है तो साठ रुपए में से साठ या पिचहत्तर रुपए जो है वो सरकार देगी, ज्यादातर साठ ही देती है, बाकी चालीस जो है वो हरियाणा सरकार को पे करना पड़ेगा। तो ये होता है आमतौर पर जो नॉर्मली चल रहा है। लेकिन अगर किसी को भी special category status में ला दिया जाएगा तो मान लीजिए जो सौ रुपया आ रहा था, अब वो सौ रुपया जो है उस सौ रुपये में से सरकार साठ ना देकर नब्बे देगी, नब्बे रुपए देगी, बाकी जो दस रुपए वो उस स्टेट गवर्नमेंट को लगाना होगा। तो इससे काफी ज्यादा एक समझ लीजिए सहायता मिलने वाली थी। और ऐसा नहीं है कि, कि भी आपने जो मनी लगाई वो पूरी तरह से खर्च नहीं हुई तो उसको एक तरीके से लैप्स कर दिया जाएगा, नहीं, उसको आगे के टाइम के लिए जोड़ दिया जाएगा। मतलब कि आने वाले टाइम में अगर आपका रुपया बचा रह गया था, मान लीजिए अगले साल लगाना, तो वो रुपया मतलब मान सो एग्जाम्पल के लिए पचास रुपया बचा रह गया था, अब अगले वाले टाइम में आपको पचास रुपए की सहायता मिलनी थी, लेकिन ये पचास रुपया उसमें और जुड़ जाएगा, यानी सौ रुपये आपको मिलने लग जाएंगे, वो खत्म नहीं होते, वो आगे के टाइम के लिए जुड़ जाते हैं। क्लियर हुआ? इन राज्यों को उत्पाद शुल्क और सीमा शुल्क, आयकर एवं निगम कर में महत्वपूर्ण रियायतें प्रदान की जाती हैं। केंद्र के सकल बजट का तीस प्रतिशत विशेष श्रेणी राज्यों को प्रदान किया जाता है। अब चुनौतियां क्या आती हैं इससे? भाई आपने special category status दे दिया, इससे क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं? एक होता है रिसोर्स एलोकेशन, यानी special status category, special category status प्रदान करने के लिए राज्य को अतिरिक्त वित्तीय सहायता प्रदान करना आवश्यक है। ऑब्वियसली वहां पर ज्यादा रुपया जाएगा, जिससे क्या होगा, केंद्र सरकार के संसाधनों पर दबाव डाला जा सकता है। मतलब कि सरकार जो है वो भी कोई वेलफेयर स्कीम ला रही है, या जो सरकार जो है जिसके रिसोर्सेज हैं उनके ऊपर और ज्यादा जो है प्रेशर डाला जाएगा कि हाँ हमें यहाँ पर इनको वित्तीय सहायता देनी है, केंद्र सरकार की जो वेलफेयर स्कीम है वो प्रभावित हो जाएंगी, केंद्र सहायता पर निर्भरता। सुप्रीम special category status जो राज्य प्राप्त हैं वो क्या होंगे, केंद्र की सहायता पर ही अत्यधिक निर्भर हो जाएंगे। जी किसी पर निर्भर होना, इससे क्या होगा कि स्वतंत्र आर्थिक विकास रणनीतियों की दिशा में उनके प्रयास हतोत्साहित हो जाएंगे, वो खुद राज्य आगे बढ़ने की कोशिश नहीं करेगा।
यहाँ पर इम्प्लीमेंटेशन चैलेंजेस, देखिए special category status दिए जाने के बाद प्रशासनिक अक्षमताएं, भ्रष्टाचार अथवा उचित नियोजन की कमी के कारण निधियों का प्रभावी विधि से उपयोग करने में चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। देखिए अगर राज्य के अंदर special category status दिया गया है तो ऑब्वियसली वहां पर ज़्यादा रुपया आएगा, ज़्यादा रुपया आने पर लोगों का लालच बढ़ जाएगा, लालच बढ़ने पर वहां के जो प्रशासनिक जो लोग हैं शायद उनके अंदर एक ऐसी भावना उत्पन्न हो जाए कि वो काम ही ना करें, वहां पर करप्शन बढ़ने लग जाए, वहां पर इनएफिशिएंसी आ जाए एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर, lack of poor proper planning देखने को हमें मिले, तो ये सब चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए निष्पक्षता एवं पारदर्शिता सुनिश्चित करने के लिए special category status प्रदान करने वाले जो मानदंड है उनको फिर से पुनर्विचार करने की आवश्यकता है। 2013 में सरकार द्वारा गठित रघुराम राजन कमेटी ने special category status के बजाय यहाँ पर बोला गया था कि आप बहुआयामी सूचकांक पर आधारित एक नई पद्धति का सुझाव दिया, जिसके माध्यम से राज्यों को सामाजिक आर्थिक पिछड़ेपन को दूर करने पर पुनर्विचार किया जाता है। देखिए आप special category status मत लीजिए, आप कुछ फंड दे दीजिए वहां पर ताकि उससे उस चीज का सुधार किया जा सके एक पर्टिकुलर टाइम के लिए। आत्मनिर्भरता के साथ आर्थिक विविधीकरण को बढ़ावा देने के क्रम में केंद्र सरकार पर राज्यों की निर्भरता को कम करने वाली नीतियों को लागू करना चाहिए। भाई केवल आप राज्य, जो राज्य है वो केंद्र के ऊपर डिपेंड ना हो जाएंगे। इसके साथ ही राज्यों के राजस्व स्रोत में विविधता लाने पर बल दिया जाना चाहिए। भाई यहाँ पर जो है वो कैसे इन्वेस्टमेंट आ सकती है, यहाँ पर इसकी जो राज्य की रिवेन्यू कैसे बढ़ाई जा सकती है, इसकी डाइवर्सिटी के ऊपर फोकस किया जाना चाहिए। विशेषज्ञों का सुझाव है सतत आर्थिक विकास के लिए बिहार में विधि के शासन की आवश्यकता है, यानी कि रूल ऑफ law की आवश्यकता है। ये बात बार बार बोली जा रही है, इसी के ऊपर फोकस किया जा रहा है। राज्यों को व्यापक विकास योजनाएं बनाने के क्रम में प्रोत्साहित करने हेतु अन्य कदम उठाए जाने की आवश्यकता है, जैसे कि वहां पे शिक्षा का सुधार लेके आ जाइए, यानी कि प्रारंभिक बाल्य अवस्था विकास, शैक्षिक प्रशिक्षण एवं शिक्षण पद्धति में सुधार पर ध्यान केंद्रित करने से संबंधित राइट टू एजुकेशन फॉर्म की सिफारिशों पर ध्यान देने के साथ अधिक संवादात्मक तथा प्रौद्योगिक आधारित दृष्टिकोण अपनाना चाहिए। देखिए हिंदी थोड़ी बहुत टाइट हो जाती है। यहाँ पर आप देख लीजिए कि एजुकेशन के ऊपर अगर आप फोकस करेंगे, डेफिनेटली एजुकेशन की बहुत ज़्यादा एक लैक ऑफ एजुकेशन हमें देखने को मिलती है बिहार की साइड से, वहाँ पर इतना बढ़िया एजुकेशन के ऊपर फोकस नहीं किया गया है, तो उसके ऊपर ध्यान देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, स्किल और जॉब क्रिएशन कर सकते हैं। बिहार के युवाओं को स्किल डेवलपमेंट पर ध्यान देने की आवश्यकता है। ऑब्वियसली वो सरकार करेगी, सरकार कुछ ना कुछ ऐसे सेंटर बनाएगी जहां पर बिहार के युवाओं को स्किल जो है वहां पर प्रोवाइड की जाए। व्यवसायों को आकर्षित करने तथा रोजगार सृजन करने हेतु single window investment promotion board, यानी कि अगर कोई व्यक्ति एक फैक्ट्री लगाना चाहता है बिहार के अंदर, तो ऐसा नहीं है कि उसको बार बार दफ्तर के अंदर घुमाते रहेंगे, अरे ये फाइल लेके उस डेस्क पे जाओ, फिर उस डेस्क पे जाएगा होगा अरे ये तीन नंबर पे जाओ, ये चार नंबर पे जाओ, ऐसे घुमाते रहे। नहीं, आप एक सिंगल विंडो रखिए जहाँ पर ये सारे काम हो जाएंगे। जो भी जॉब से रिलेटेड, मतलब कि वहाँ पर लैंड से रिलेटेड है, कोई पानी से रिलेटेड है, कोई बिजली से रिलेटेड है, जो भी चीज़ें वहाँ पर मिलनी होंगी वो एक सिंगल विंडो पर आप उन चीज़ों को प्रोवाइड करवाइए। बुनियादी ढांचे का विकास यानी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बेहतर होगा। देखिए एक तो होता है रूल ऑफ लॉ जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक सिंगल विंडो इन्वेस्टमेंट प्रमोशन जो मुझे लगा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक होता है कि आप इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करिए, भाई कोई फैक्ट्री जिसने लगाई है वहां तक जाने के लिए कोई कच्चा माल हो गया, फिर वहां से जो माल बनकर आया है उसको ले जाने के लिए जो रोड है वो इतना होना, इतना बढ़िया होना चाहिए कि आप में ये सोचने की देर ना लगे कि यार वहां तक जाएंगे कैसे, वो सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। एक बढ़िया संपर्क होना चाहिए वहां तक। महिला सशक्तिकरण एवं सामाजिक समावेशन, यानी ये यहाँ पर जो वुमन है उनको भी आपको एक समाज के अंदर जो इकोनॉमिक जो समा, उसके अंदर आपको लाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। देखिए लैंगिक समानता एवं सामाजिक स्त्री स्त्रीकरण के संदर्भ में बिहार विभिन्न चुनौतियों का सामना कर रहा है। विधियों के बेहतर परिवर्तन एवं सामाजिक सद्भाव को बढ़ावा देने के साथ साथ महिला की शिक्षा, कौशल विकास और वित्तीय समावेशन पर ध्यान देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। यानी फाइनेंशियल इंक्लूजन उनका भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। ऐसा नहीं कि बस आपको आपने उनको घर पे रख दिया, उनको कोई स्किल नहीं दी जा रही, उनको कोई एजुकेशन नहीं दिया, उनके ऊपर भी फोकस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो उम्मीद करता हूँ कि जो आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि बिहार जो special category status की मांग क्यों कर रहा है और उसको रोकने के लिए भाई आपको स्पेशल special category status नहीं दिया जाएगा, इसके पीछे क्या क्या तर्क दिए जा रहे हैं। देखिए तो आने वाला टाइम ही बताएगा कि बिहार और आंध्र प्रदेश को क्या special category status मिल पाएगा, क्योंकि सरकार के अंदर ये मेन भूमिका के अंदर है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर इनकी बातों को फोकस किया जाएगा। तो आज का टॉपिक उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया तो मुझे कैसे समझा सकते हैं, ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता देता हूँ, बता चुका हूँ, फिर से एक बार और बता देता हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम का एक और चैनल, टेलीग्राम का एक चैनल मिलेगा, लिंक मिलेगा उसका, टेलीग्राम का चैनल का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहाँ से आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thanks for watching this video.